सभी को नमस्कार। हम कर रहे थे आपकी पुस्तक भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास। इस पुस्तक का पहला अध्याय स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था हमने शुरू किया था। अब तक इसमें हमने समझा था कि आज़ादी के समय आर्थिक विकास की दर क्या थी, कृषि कैसी थी, उद्योगों की स्थिति क्या थी, विदेशी व्यापार की दशा और संरचना क्या थी। आज हम पढ़ेंगे कि आज़ादी के समय जनांकिकीय परिस्थितियाँ कैसी थी, व्यावसायिक संरचना क्या थी, आधारिक संरचना कितनी विकसित थी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जनांकिकीय परिस्थिति के बारे में जानेंगे। जनांकिकीय परिस्थिति। जनांकिकीय परिस्थिति का अर्थ क्या होता है? जनांकिकीय परिस्थिति का अर्थ है लोगों की गुणवत्ता, जनसंख्या की क्वालिटी, यानी लोगों की शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास आदि की स्थिति। ब्रिटिश शासन की, ब्रिटिश भारत की जनसंख्या के विस्तृत ब्यौरे सबसे पहले 1881 की जनगणना के तहत एकत्रित किए गए। यद्यपि इसकी कुछ सीमाएँ थी, फिर भी इसमें भारत की जनसंख्या समृद्धि की विषमता बहुत स्पष्ट थी। इसके बाद से प्रत्येक दस वर्ष बाद जनगणना होती रही। वर्ष 1921 से पूर्व भारत का जनांकिकीय संक्रमण के प्रथम सोपान में था। द्वितीय सोपान का आरंभ 1921 के बाद माना जाता है, किंतु उस समय तक न तो भारत की जनसंख्या बहुत विशाल थी और न ही उसकी समृद्धि दर बहुत अधिक थी। सामाजिक विकास के विभिन्न सूचक भी बहुत उत्साहवर्धक नहीं थे। कुल मिलाकर साक्षरता दर तो 16 प्रतिशत से भी कम थी। इसमें महिला साक्षरता दर केवल सात प्रतिशत आंकी गई थी।
जन सुविधाएँ, जन स्वास्थ्य सेवाएँ तो अधिकांश को सुलभ ही नहीं थी। जहाँ ये सुविधाएँ उपलब्ध थी भी, वहाँ अपर्याप्त थी। परिणाम स्वरूप पानी और वायु के कारण फैलने वाले संक्रमण रोगों का प्रकोप था और उनसे व्यापक जनहानि होना एक आम बात थी। कोई हैरानी की बात नहीं है कि उस समय सकल मृत्यु दर बहुत ऊँची थी। विशेष रूप से शिशु मृत्यु दर अधिक चौंकाने वाली थी। आज भले ही हमारे देश में शिशु मृत्यु दर 33 प्रति हजार हो गई हो, पर उस समय तो यह दर 218 प्रति हजार थी। जीवन प्रत्याशा स्तर भी आज के आज के उनहत्तर वर्ष की तुलना में केवल चवालीस वर्ष ही था। विश्वस्त आंकड़ों के अभाव से यह कह पाना कठिन है कि उस समय गरीबी कितनी थी। उसमें कोई संदेह नहीं है कि औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत में अत्यधिक गरीबी व्याप्त थी। परिणामस्वरूप भारत की जनसंख्या की दशा और भी बदतर हो गई। उस समय लोगों में गरीबी व्याप्त थी, इसका चित्र आपकी पुस्तक में भी दिया गया है कि कई लोगों के पास रहने के लिए घर भी नहीं थे। आइए अब हम व्यावसायिक संरचना के बारे में जानते हैं। व्यावसायिक संरचना। व्यावसायिक संरचना में हम जानेंगे कि उस समय कितने लोग कृषि पर निर्भर थे, कितने लोग उद्योगों पर निर्भर थे और कितने लोग सेवा क्षेत्र पर निर्भर थे। औपनिवेशिक शासन में विभिन्न क्षेत्रों में लगे श्रमिकों के आनुपातिक विभाजन में कोई परिवर्तन नहीं आया। कृषि सबसे बड़ा व्यवसाय था। कुल श्रमिकों में से 70 से 75 प्रतिशत लोग कृषि क्षेत्र में रोजगार प्राप्त थे। विनिर्माण क्षेत्र में 10 प्रतिशत और सेवा क्षेत्र में 15 से 20 प्रतिशत लोगों को रोजगार मिल रहा था। उस समय की मद्रास प्रेसिडेंसी यानी आज के तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, केरल प्रांतों के क्षेत्रों, बम्बई और बंगाल में कुछ क्षेत्रों में कार्यबल में कृषि क्षेत्र पर निर्भरता में कमी आ रही थी। विनिर्माण और सेवा क्षेत्र का महत्व बढ़ रहा था।
किंतु उसी अवधि में पंजाब, राजस्थान और उड़ीसा के क्षेत्रों में कृषि में लगे श्रमिकों के अनुपात में वृद्धि आंकी गई। आइए अब हम आधारिक संरचना के बारे में जानते हैं। आधारिक संरचना में हम जानेंगे कि सड़कें, रेलें, जल परिवहन, संचार व डाक तार आदि सुविधाएँ कितनी थी और कैसी थी। अंग्रेजी शासन के अंतर्गत देश में रेलों, बंदरगाहों, जल परिवहन व डाक तार का विकास हुआ। इस विकास में अंग्रेजी शासकों का उद्देश्य जन सामान्य को अधिक सुविधाएँ प्रदान करना नहीं था। ये कार्य तो उन्होंने अपने लाभ के लिए किए थे। अंग्रेजी शासन से पहले बनी सड़कें आधुनिक यातायात के साधनों के लिए उपयुक्त नहीं थी। दूसरा, देश के भीतरी भागों से कच्चा माल को पास के रेलवे स्टेशन या बंदरगाह तक पहुँचाने में सुविधा हो। इस प्रकार माल को इंग्लैंड के बाज़ारों तक पहुंचाना आसान हो जाता था। ग्रामीण क्षेत्रों तक माल पहुँचाने में अच्छी सड़कों का अभाव फिर भी निरंतर बना रहा। बारिश के दिनों में तो यह अभाव और भी भीषण हो जाता था। प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों में बसे देशवासियों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। अंग्रेज़ों ने भारत में रेलों की शुरुआत की। यही उनका सबसे बड़ा योगदान माना जाता है। 16 अप्रैल अठारह को देश की पहली ट्रेन की शुरुआत हुई थी। भारत में रेल यातायात शुरू करने का पहला प्रस्ताव ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1844 में लंदन में पेश किया था। यह रेल बॉम्बे के बोरी बंदर छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से ठाणे के बीच चली थी। आपको यह भी बता दें कि इसमें चौदह डिब्बे थे। सड़कों को बनाने और रेलवे लाइन को बिछाने के पीछे कंपनी का मकसद अपने साम्राज्य को पूरे देश में फैलाना था। और उनका मकसद ये भी था कि भारत में उत्पादन हुआ कच्चा माल सड़क के माध्यम से रेलगाड़ी तक पहुँच सके और रेलगाड़ी के माध्यम से बंदरगाह तक पहुँच सके।
एक मकसद ये भी था कि अंग्रेज़ी शासक आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकें। रेलों ने भारत की अर्थव्यवस्था की संरचना को दो महत्वपूर्ण तरीकों से प्रभावित किया। एक तो इससे लोगों को भू क्षेत्रीय और सांस्कृतिक व्यवधानों को कम करके आसानी से लंबी यात्राएँ करने के अवसर प्राप्त हुए। दूसरी ओर भारतीय कृषि के व्यवसायीकरण को बढ़ावा मिला। किंतु भारत की ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो पहले आत्मनिर्भर थी, उसके इस आत्मनिर्भर स्वरूप पर व्यवसायीकरण का विपरीत प्रभाव पड़ा। भारत के निर्यातों में निस्संदेह विस्तार हुआ, परंतु इसके लाभ भारतवासियों को मुश्किल से ही प्राप्त हुए। इस प्रकार जन सामान्य को सांस्कृतिक लाभ तो मिला, लेकिन यह लाभ देश की आर्थिक हानि की भरपाई नहीं कर पाया। सड़कों और रेलों के विकास के साथ साथ औपनिवेशिक व्यवस्था ने आंतरिक व्यापार और समुद्री जलमार्गों के विकास पर भी ध्यान दिया। किंतु ये उपाय बहुत संतोषजनक नहीं थे। उस समय के आंतरिक जलमार्ग अलाभकारी सिद्ध हुए। उड़ीसा की तटवर्ती नहर इसका विशेष उदाहरण है। यद्यपि इस नहर का निर्माण सरकारी कोष से किया गया था, फिर भी यह रेल मार्ग से स्पर्धा नहीं कर पाई। नहर के समानांतर रेल मार्ग विकसित होने के बाद उस रेल मार्ग को, उस जल मार्ग को छोड़ दिया गया। भारत में तार व्यवस्था की भी शुरुआत हुई, किंतु यह बहुत महँगी थी। इतनी महँगी तार व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य अंग्रेज़ी शासकों द्वारा कानून व्यवस्था को बनाए रखना था। भारत में टेलीग्राम व्यवस्था की शुरुआत भी 1850 के दशक में ही की गई थी। 27 अप्रैल अठारह सौ चौवन को पहला टेलीग्राम भेजा गया था।
अंग्रेज़ी शासकों द्वारा भारत में डाकघर 1764 से 1766 के बीच बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में खोले गए। मार्च 1774 में इसे आम जनता के लिए खोल दिया गया। दूसरी ओर डाक सेवाएँ अवश्य जन सामान्य को सुविधाएँ प्रदान कर रही थी, किंतु वे बहुत अपर्याप्त थी। उम्मीद करती हूँ आपको सभी कॉन्सेप्ट्स समझ आ गए होंगे। इस अध्याय के मुख्य निष्कर्ष क्या हैं? आइए अब हम अपने इस पूरे अध्याय को एक बार दोहरा लेते हैं। हमने इसमें क्या-क्या समझा? आज़ादी के समय में भारत की राष्ट्रीय आय की समृद्धि दर केवल दो प्रतिशत से भी कम थी और प्रति व्यक्ति आय की समृद्धि दर आधा प्रतिशत थी। कृषि क्षेत्र में उत्पादकता बहुत कम थी, प्रौद्योगिकी का स्तर निम्न था, उर्वरकों का प्रयोग नहीं हो रहा था, सिंचाई सुविधाओं का अभाव था और कृषि क्षेत्र में पिछड़ापन था, भू राजस्व व्यवस्था कठोर थी। भले ही भारत की जनसंख्या का बड़ा भाग कृषि से ही अपनी आजीविका पाता था, किंतु कृषि क्षेत्र गतिहीन ही रहा। इसमें ह्रास के पर इसमें ह्रास के प्रमाण मिले हैं। भूमिहीन और छोटे किसानों के पास कृषि क्षेत्र के लिए न ही संसाधन थे, न तकनीक थी और न ही कोई प्रेरणा। औपनिवेशिक शासनकाल में भारत में विऔद्योगिकरण हुआ। भारतीय शिल्पकारों का पतन हुआ। आज़ादी के समय भारत में कुछ ही उद्योग थे। उस समय भारत में सूती वस्त्र उद्योग, इस्पात उद्योग, पटसन उद्योग, सीमेंट उद्योग, कागज़ के कारखाने और चीनी मिल आदि थे। यानी अंग्रेज़ी सरकार द्वारा अपनाई गई नीतियों के कारण भारत के विश्व प्रसिद्ध हस्तकला उद्योगों का पतन हो रहा था और उनके स्थान पर किसी आधुनिक औद्योगिक आधार की रचना नहीं हो पाई।
भारत का अधिकतर व्यापार इंग्लैंड से हो रहा था। भारत कच्चे माल का निर्यातक और तैयार माल का आयातक भी हो गया। शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाएँ न के बराबर थी। पर्याप्त सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव बार बार प्राकृतिक आपदाओं और अकाल ने जन सामान्य को बहुत ही निर्धन बना डाला और इसके कारण उच्च मृत्यु दर का सामना करना पड़ा। आज़ादी के समय भारत में सड़कें, रेलें, डाकघर, संचार सेवाएँ तो थी, लेकिन ये बहुत कम थी। अपने औपनिवेशिक हितों से प्रेरित होकर विदेशी शासकों ने आधारिक संरचना सुविधाओं को सुधारने में प्रयास किए तो थे, किंतु इन प्रयासों में उनका निहित स्वार्थ था। इसी के साथ आप सभी का शुक्रिया।